नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू अपडेट में। मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं StudyIJ YouTube channel. तो आज की इस अपडेट में हम बात करने वाले हैं ISRO की तरफ से निकाली गई जॉब वैकेंसीज के बारे में। ISRO की तरफ से काफ़ी बड़ी अपडेट आई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ISRO Propulsion Complex की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है, जिसमें कि बहुत बड़ी अपडेट आपके लिए रहने वाली है। वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई हैं। टोटल कितनी वैकेंसी रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, फॉर्म को अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए करते हैं इस अपडेट को शुरू। ऑफिशियल नोटिस की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ISRO की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ISRO Propulsion Complex की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई हैं। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से काफ़ी बड़ी अपडेट आई है। इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं, छब्बीस तीन के दिन ये रिलीज की गई है। एंड यहाँ पे जो आपकी वैकेंसी रहने वाली हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसी रहेंगी वो यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट की मैकेनिकल में फिफ्टीन पोस्ट रहेंगी, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में फोर वैकेंसीज रहेंगी, इलेक्ट्रिकल के लिए वन वैकेंसी रहेगी। इसमें क्वालिफिकेशन भी साथ साथ में देख सकते हैं आप। फर्स्ट क्लास आपका डिप्लोमा मैकेनिकल में होना चाहिए या तो प्रोडक्शन में। यहाँ पे फर्स्ट क्लास डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक में आपका होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे इलेक्ट्रिकल में आपका डिप्लोमा होना चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट कंप्यूटर में एक वैकेंसी रहेगी, डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट सिविल की तीन पोस्ट रहेंगी, इसमें फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपका होना चाहिए। टेक्नीशियन की आपकी ट्वेंटी पोस्ट रहेंगी फीटर की, यहाँ पे एस एस सी आप पास होने चाहिए, साथ साथ में I T I आपकी होनी चाहिए N C V T S C V T से। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के लिए भी आपकी I T I मांगी गई है एंड वेल्डर के लिए भी I T I आपकी होनी चाहिए, रेफ्रिजरेशन के लिए भी I T I आपकी होनी चाहिए, इलेक्ट्रीशियन के लिए टेक्नीशियन बी की भी I T I आपके पास में होनी चाहिए, प्लम्बर के लिए भी I T I मांगी गई है, ड्राफ्टमैन सिविल्स के लिए यहाँ पे I T I draughtsman civil की होनी चाहिए। तो ये वैकेंसीज आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे सारी वैकेंसीज आपके साथ मैंने डिस्कस कर दी हैं। उसके अलावा यहाँ पे जो रहेगी हैवी व्हीकल ड्राइवर ए की वैकेंसी रहेंगी, पांच पोस्ट रहेंगी, इसमें टेंथ पास होने चाहिए, वैलिड आपका H D H B D का लाइसेंस आपके पास में होना चाहिए, पब्लिक सर्विस वेजेस का आपके पास में होना चाहिए। लाइट व्हीकल ड्राइवर के लिए यहाँ पे जो वो दो पोस्ट रहेंगी, इसमें भी आप टेंथ पास होने चाहिए, आपका L D L V D का आपका लाइसेंस यहाँ पे होना चाहिए। एंड फायरमैन के लिए भी आप टेंथ पास होने चाहिए, साथ साथ में फिजिकल फिटनेस स्टैंडर्ड का भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा।
मेडिकल एग्जामिनेशन आपका प्री मेडिकल एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट आपके साथ होना चाहिए। तो ये थी वैकेंसीज की डिटेल। यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंडक्शंस आप देख सकते हैं, कंडीशंस ये ऑल इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। एंड यहाँ पे जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा वो चौबीस चार दो हज़ार तेईस से पहले पहले का आपका यहाँ पे होना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे फिजिकल फिटनेस जो आपका टेस्ट रहेगा इसमें हाइट आपकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहेगी जो कि जनरल कैटेगरीज के लिए रहेंगी। Gorkhas, hills and tribes S C S T वालों के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर रहेगी एंड वुमेन एंड ट्रांसजेंडर्स के लिए एक सौ पचपन रहेगी। तो ये आप इसका डिटेल में पढ़ सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा तो मैं सारा डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा, यहाँ पर आप इसका देख सकते हैं। आगे बात करें एज लिमिट की, तो जो एज लिमिट रहेगी आपकी वो अठारह मिनिमम रहेगी एंड मैक्सिमम आपकी पैंतीस रखी गई है जो कि आपकी ऑल अदर पोस्ट के लिए रहेगी एंड पच्चीस जो रहेगी वो आपकी फायरमैन के लिए रखी गई है। बाकी इसमें जो आपका रहेगा वो एज रिलैक्सेशन भी आपका रहेगा। जो पे स्केल आपका रहेगा, पोस्ट कोड आपका zero thirteen, zero eighteen, zero zero one, zero nineteen, zero twenty six के लिए टेक्निकल असिस्टेंट की जो भी पोस्ट रहेंगी लेवल सेवन का रहेगा। फोर्टी फोर थाउजेंड से लेके nine thousand nine hundred rupees आपकी सैलरी यहाँ पे रहेगी बेसिक पे। जो आपकी जीरो जीरो थ्री से लेके zero zero twenty seven technician B and draftsman की रहेंगी, इसमें लेवल थ्री का रहेगा, इक्कीस सात सौ आपकी सैलरी रहेगी। Zero zero eight, zero ten, zero thirty के लिए यहाँ पे फायरमैन वाली पोस्ट के लिए लेवल टू का रहेगा, इसमें उन्नीस नौ सौ आपकी सैलरी रहेगी। जो मोड ऑफ सिलेक्शन रहेगा जीरो थर्टीन से लेके जीरो ट्वेंटी सेवन तक का आपका technical assistant and technical B draftsman के लिए यहाँ पे जो रहेगा written test plus skill test आपका रहेगा। जीरो थर्टी से एंड जीरो टेन के लिए आपका हैवी व्हीकल ड्राइवर्स वालों के लिए written test and skill test आपका रहेगा। जीरो जीरो एट के लिए भी written test, skill test and efficiency test, medical examination यहाँ पे रहेगा। उसके अलावा यहाँ पर आपका जो टेस्ट रहेगा सी बी टी बेसिस पे रहेगा एंड जो सी बी टी आपका रहेगा रिटन टेस्ट के लिए टेक्निकल असिस्टेंट टेक्निकल बी के लिए यहाँ पे जो आपका रिटन टेस्ट रहेगा वो आपका अस्सी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का रहेगा, नब्बे मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। इसमें zero point three three marks आपके काटे जाएंगे एवरी रॉन्ग आंसर्स के and twenty thirty two marks आपके पासिंग होने चाहिए रिटन टेस्ट में। तो ये सिलेबस जो रहेगा फायरमैन के लिए रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं रिटन टेस्ट जो रहेगा इसमें हंड्रेड मार्क्स का रहेगा फायरमैन के लिए। बाकी जो हैवी व्हीकल ड्राइवर्स के लिए रहेगा इसमें फिफ्टी क्वेश्चंस आपके रेलिवेंट यहाँ पे इस डिसिप्लिन से आपके रहने वाले हैं जो ये यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। पार्ट बी आपका रहेगा, पार्ट सी, पार्ट डी, इसमें क्वेश्चंस आप सारे देख सकते हैं। सिलेबस जो रहेगा स्किल टेस्ट का वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। स्किल टेस्ट जो आपका रखे गया है वो क्वालिफाइंग नेचर आपका रहेगा एंड इसमें आपका जो रहेगा वो एजुकेशनल से रहेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से आपका एकेडमिक्स से रहने वाला है। तो इसमें जो फॉर्म को अप्लाई करने का प्रोसेस आपका रहेगा वो ऑनलाइन मोड से रहेगा। यहाँ पे क्वालिफाइंग क्राइटेरिया जो रहेगा एप्लीकेशन ऑफ एज का वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड स्टेज वन में आपका वन फिफ्टी मीटर रन आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे सेवन मिनट्स में मेल के लिए एट हंड्रेड मीटर आपका रहेगा जो कि फोर मिनट्स में फीमेल ट्रांसजेंडर के लिए रहेगा। तो ये आपका रन का भी रहेगा यहाँ पे, वो आप देख सकते हैं। एंड फॉर्म को अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर सकते हैं।
चौबीस अप्रैल तक अप्लाई आप कर पाएंगे। अभी से रिक्रूटमेंट चालू है, तो आप जाकर जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके जॉब फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इनकी ऑनलाइन वेबसाइट पर जाकर ही अप्लाई करना पड़ेगा। एप्लीकेंट जो भी रहेगा सी बी टी टेस्ट के लिए उनको ईमेल के थ्रू जो वो कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा, तो उनको सारा उसके ईमेल के ऊपर बता दिया जाएगा, तो वहाँ से इसका जो वो चेकआउट कर सकते हैं। जो जो रिक्वायरमेंट्स रहेंगी डॉक्यूमेंट्स की वो सारी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे जब भी आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। एंड अगर आपको कुछ पूछना हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस आपकी रहेगी, जो आपकी टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी इसमें सेवन फिफ्टी रहेगी। अदर पोस्ट के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहेगी, जो कि आपकी यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे दी गई है। इसमें जो आपकी रिजर्व कैटेगरीज रहेंगी वो आपके साथ मैं डिस्कस कर देता हूँ। यहाँ पे रिजर्व कैटेगरीज के लिए मेंशन नहीं किया गया है, तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी वो आप देख सकते हैं जिस भी कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है, ये सभी के लिए यहाँ पे रहेगी। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर पाएंगे। जो आपका एप्लीकेशन फ़ीस का रहेगा इसमें वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है। जो आपका रिफंडेड अमाउंट रहेगा वो सेवन फिफ्टी रहेगा। एप्लीकेशन जो भी आपकी बिलोंगिंग है एग्जेम्प्टेड कैटेगरी से टेक्निकल असिस्टेंट के लिए एंड अदर के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ एंड यहाँ पे five hundred and four hundred rupees रहेगा। इसमें एप्लीकेंट जो रहेंगे S C S T P W D ex service man can exempted रहेंगे यहाँ पे फीस से, तो यहाँ पे मेंशन किया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे डेट का आपको पूरा यहाँ पे दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। कैरियर पे आप जाकर मेल पे भी कोई ना कोई क्वेरी यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी लेनी हो तो इस मेल पे ऊपर जाकर ले सकते हैं। तो वीडियो इंपॉर्टेंट लगा हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.